मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल study with Pradeep में। दोस्तों, आज हम लोग Kvs PGT biology के सब्जेक्ट बायोलॉजी के बारे में चर्चा करने वाले, Pgt biology के बारे में चर्चा करने वाले हैं। बायोलॉजी के syllabus को डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो में जो चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं, पहला तो syllabus डिस्कस करने वाला हूँ, साथ में हम आपके साथ जो डिस्कस करने वाले हैं बेस्ट बुक डिस्कस करने वाले हैं। इसी के साथ हम आपके साथ प्रैक्टिस पेपर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, साथ में हम मॉडल पेपर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और लास्ट में हम आपको बताएंगे एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट क्या हो सकती है और एक्सपेक्टेड कट ऑफ कहाँ जा सकते हैं। इतनी चीज़ों पे हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। आप सभी मित्रों का पुनः स्वागत है और मैं हूं प्रदीप शुक्ला। आपको बताते चलें कि हम लोग बायोलॉजी की क्लास को स्टार्ट कर चुके हैं। आज हमने सुबह क्लास के पैटर्न के बारे में आपसे डिस्कस किया था। इस टाइम हम आपको syllabus के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, बेस्ट बुक के बारे में बता रहे हैं, चीज़ों को बता रहे हैं कैसे करना है। फिर इसके बाद हमारी क्लास कंटिन्यूअसली आने लगेगी। गुड अपॉर्चुनिटी ये है कि हम क्लास इंग्लिश में भी लाएंगे और हिंदी में भी लाएंगे। हिंदी में भी हम आपको हिंदी में ज़्यादा बताएंगे, हिंदी में सब कुछ रहेगा, लेकिन इंग्लिश वाली किताब जब हम वो लेके आएंगे तो वहाँ पे पूरी टॉपिक का डिस्क्रिप्शन जो है वो हिंदी में होगा और नोट्स वगैरह आपको इंग्लिश में मिलेंगे। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो इन चीज़ों को आप बड़े आसानी से कर सकते हैं। बैच आपके लिए निःशुल्क है, आपको पैसा पेड नहीं करना है, तो आप निःशुल्क यहाँ से जुड़ सकते हैं। चलें आगे। तो मैं आपसे चर्चा कर रहा था, सबसे पहले syllabus पे एक नज़र डाल लेते हैं। जो एसेंशियल syllabus है यानी सब्जेक्ट का syllabus है, उस पर हम जरूरी नज़र डालते हैं। यहाँ पे देखिए एक बात लिखी गई, बहुत ध्यान से इसको पढ़ेंगे तो आप समझ पाएंगे। Subject specific syllabus included the concept of NCERT CBSE syllabus and text book class 11th and 12। ये चीज़ें यहाँ पे बड़ी क्लियर बता दी गई कि आपको टेक्स्ट बुक के साथ जाना है एनसीईआरटी की, ठीक। However, the question will be testing the depth of the understanding and application of these concept of the level of the post graduation. कह रहा है इस टॉपिक का जो आपसे लेवल रखा जाएगा वह पोस्ट ग्रेजुएशन के लेवल का रखा जाएगा। पोस्ट ग्रेजुएशन मतलब पीजी लेवल का आपसे रखा जाएगा और डेप्थ का पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से चीज़ों को देखिए, बड़े आसानी से लिखा गया, question will be testing the depth and understanding the application of these concept of the level of the post graduate level, यानी पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के एप्लीकेशन के बिहाफ पे आपको पढ़ना है। बात समझ में आई। अब यहाँ पे स्पेसिफिक टॉपिक आपको दे दी गए हैं। हमने अपने जो बैच को स्टार्ट किया, आप बहुत ध्यान से समझिए गुमराह कहाँ से हो रहे हैं। आपको प्रोडक्टिव बनना है, चीज़ों को बहुत गौर से पकड़ना पड़ेगा। हमने आपसे क्या कहा कि हमें आपके क्लास के लिए जो हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले तो हमने आपसे कहा कि हम एनसीईआरटी लेके आएंगे।
एनसीईआरटी इसलिए टू द पॉइंट पढ़ेंगे हमें एक बार एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। एनसीईआरटी यहाँ पे एक सीरीज का रोल अदा करने वाली, सीरीज आप जानते हैं ना, सीरीज का मतलब जैसे जब आप किसी परीक्षा की तैयारी करते थे तो उसमें लास्ट में जब एग्जाम आता था तो एग्जाम के लिए तैयारी करने के लिए कुछ क्वेश्चन का आता था ना, तो उसी को सीरीज कहते हैं। तो वही काम यहाँ पे आपकी एनसीईआरटी करने वाली। हम लोग सबसे पहले एनसीईआरटी पढ़ने वाले हैं, पूरी एनसीईआरटी को कवर करेंगे, फिर उसके बाद टॉपिक वाइज नोट्स को कवर करने वाले हैं और उस टॉपिक वाइज नोट्स को इसी तरह की क्लास के माध्यम से हम खत्म करेंगे। क्योंकि कोर्स बहुत लेंदी है, syllabus लेंदी है, प्रैक्टिस पेपर लेंदी है, की पॉइंट्स लेंदी है और अंडरस्टैंडिंग प्रोसेस भी है, तो टाइम टेकन भी है। तो जहाँ पे समय कम लगे, ज़्यादा चीज़ों को कर सकें, हमारी पूरी रणनीति उसी पे काम कर रही है। हम कई सोच विचार करने के बाद हमने ये प्लानिंग को चयन किया और इस प्लानिंग को हम एक एक करके आपको बताते रहेंगे। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो पहला आपका जो टॉप चैप्टर है या टॉपिक है द लिविंग वर्ल्ड है, यानी क्लास इलेवेंथ का ये चैप्टर नंबर फर्स्ट है। Biological classification chapter number two, chapter number three, chapter number four. अब ये चार चैप्टर हैं। इन चैप्टर को अगर ध्यान से देखिए तो यहाँ पर देखिए दिया गया है biodiversity, need of classification, three domain, ठीक है, हमारी बुक में दो डोमेन दिए गए हैं, taxonomy and systematics, concept of the species and taxonomy, hierarchy, binomial nomenclature. Biological classification देखिए दिया गया है five kingdom system classification, salient feature of Monera, Protista, fungi and major group of the lichen, virus and viroids. ठीक, आगे बढ़ जाइए, प्लांट किंगडम में चले जाइए तो यहाँ पे क्या है classification of the plant into major group, salient feature and distinguished feature, few of the examples of the algae. कुछ एग्जाम्पल के साथ चलना है, एल्गी के कुछ एग्जाम्पल होने चाहिए, ब्रायोफाइटा के कुछ होने चाहिए, टेरिडोफाइटा के होने चाहिए, जिम्नोस्पर्म के होने चाहिए। टॉपिक्स एक्सक्लूडेड मतलब जो टॉपिक निकाल दी गई हैं, क्या निकाल दी गई, एंजियोस्पर्म निकाल दिया गया है, प्लांट लाइफ साइकिल निकाल दी गई, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ये एक्सक्लूडेड है मतलब बाहर निकाल दी गई। इंक्लूडेड होता तो जोड़ दिया जाता है, एक्सक्लूडेड मतलब बाहर निकाल दी गई हैं। तो आपको कितना पढ़ना है, algae, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm. Clear हो गया, आगे बढ़े, एनिमल किंगडम आ जाइए। Salient feature of the classification of the animal non chordate up to phyla level, कहाँ तक पढ़ना, फाइलम लेवल, यानी आपको वही पढ़ना है जो फाइलम आपने पढ़ा है। फाइलम कहाँ से आप पढ़ेंगे, चूंकि वहाँ पे आपका प्रोटोजोआ चला जाएगा, उसमें क्या नाम है, प्रोटोजोआ आपका चला जाएगा, एक मिनट, प्रोटिस्टा में, तो आप पोरीफेरा से स्टार्ट करिए, पोरीफेरा, कोलेंट्रेटा, प्लेटेहेलमिन्थीज, एस्केलमिन्थीज, ठीक है, ये आपको लेके जाना कहाँ तक, कार्डेटा तक, ठीक। कार्डेटा के बाद आपको फिर Chordata up to the class level, और कार्डेटा को कहाँ पढ़ना है, क्लास लेवल तक। आई होप कि आप बोर नहीं हो रहे होंगे ना, आपको इंटरेस्ट आ रहा है ना, कंसंट्रेट होकर बातों को समझिए, जो चीज़ हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं वहां तक पहुंचिए, ठीक। अब इसको हम कैसे पढ़ने वाले हैं, अब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा। मैं जानता हूं आप सभी लोग टीचर हैं, जो लोग इसको देख रहे हैं सब टीचर हैं।
कोई ऐसा नहीं, सब पोस्ट ग्रेजुएट हैं, सबको ये बातें कॉन्सेप्ट में जा रही हैं, सब लोग समझ पा रहे हैं कि हम कहना क्या चाह रहे हैं, करना क्या चाह रहे हैं, फिर भी हम अपने जुबान से उस बात को बोल रहे हैं। आप सुनिए मेरी बात को। मैंने क्या कहा कि हम लोग पहले एनसीईआरटी पढ़ेंगे। एनसीईआरटी का मतलब हो गया कि सभी टॉपिक हमको चार चैप्टर में मिल जाएंगे, यानी चार घंटे की क्लास में हम इसे कवर कर देंगे, फिर एक मास्टर वीडियो से कवर कर देंगे, हो गया। अब इसको कवर करने के बाद हम क्या काम करेंगे, जैसे ये चैप्टर है, इस चैप्टर का हमने की पॉइंट बना लिया। हम जब की पॉइंट इसका बनाना शुरू करते हैं, जिसको हमने नाम दिया है एग्जाम पॉइंट, ठीक है, हम इसको एग्जाम पॉइंट के नाम से बोलते हैं, एनसीईआरटी एग्जाम पॉइंट, परीक्षा एग्जाम पॉइंट, ठीक है, एग्जाम एग्जाम पॉइंट या एनसीईआरटी एग्जाम पॉइंट, दोनों को एक साथ रखते हैं और दोनों एक साथ आपको दिया जाता है। अब इसमें जब एग्जाम पॉइंट हमने मान लीजिए कि थ्री डोमेन वाले कुछ नियम हैं जो प्रश्न पूछे गए हैं, रिपीट हुए हैं, उनको हमने पॉइंट्स में नोट कर दिया। ये पॉइंट हल्की नहीं होती, पॉइंट बड़ी होती है, ठीक है, थोड़ा सा गैप होता है पॉइंट में। तो आपने पता चला कि एक चैप्टर से यहाँ पे अलग किया, टोटल हम मान लेते हैं कि 25 पॉइंट आपने अलग कर लिया। फिर इसी चैप्टर का आप practices paper कर रहे हैं, ठीक, practices paper के बाद आप इसी का असर्शन रीजन करेंगे। अब बताइए कि इस चैप्टर से आने वाला कोई क्वेश्चन छूटेगा क्या? आप मेरी बात से सहमत होंगे, मुझे लगता है सहमत होंगे। सहमत होइए तो लाइक करिए और सब्सक्राइब जरूर करिए। क्या इसके बाद प्रश्न छूटेंगे? आप कहेंगे जी छूट सकते हैं, कहिए हाँ सच है, मैं सच बोल रहा हूं, आपके प्रश्न छूट सकते हैं इसके बाद। तो भाई उसके लिए हम लोग रिवीजन करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन के नेचर को समझेंगे और उसके तुरंत बाद हम लोग किसको करने वाले बताइए, उसके तुरंत बाद हम लोग मॉडल पेपर करेंगे, सौ मूल्यांकन करेंगे। तो क्या अब आपका छूटेगा? तो आप कहेंगे नहीं छूटेगा, प्रश्न जो होंगे इन्हीं से घुमा फिरा करके बनेंगे। बात मेरी क्लियर हो गई हो, मुझे लगता है कि आपको अब इसमें कोई डाउट नहीं है। इसी तरह से हर चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। समय है, टाइम टेकन है, मुझे पता है लेंदी, बहुत लेंदी है, बहुत परिश्रम करने की आवश्यकता है। तो सैलरी भी भाई आप एक लाख के करीब लेने वाले हैं, तो भाई सही सी बात है कि अगर आप एनुअल पैकेज अपना देखेंगे तो आपका एनुअल पैकेज आठ लाख नौ लाख है, तो भाई परिश्रम तो करना पड़ेगा ना, तो उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। अगर आपको नौकरी चाहिए तो परिश्रम करना पड़ेगा, उसमें कोई वो नहीं है। आगे देखिए क्या दिया गया, silent feature of at few example of each category. सभी कैटेगरी के साइलेंट फीचर आपको याद करने हैं और कुछ उसके एग्जाम्पल याद करने हैं। यहां तक कोई डाउट, कोई समस्या, कोई तकलीफ आपको नहीं होनी चाहिए।
ऐसा मुझे लगता है। हमें आगे बढ़ना चाहिए। हम लोग प्रवेश करते हैं क्लास एलेवेंथ के यूनिट नंबर सेकंड में हम लोग इंटर करते हैं। इतने इजीली आपको किसी ने सिलेबस समझाया नहीं होगा, आप जाकर के YouTube पे सर्च कर लीजिए। ठीक, हम एक एक पॉइंट आपको बता रहे हैं कैसे हमको करना है और किस तरह से करना है। हम पूरी चीज़ें खोल करके रखेंगे, कोई क्लिक नहीं है, कोई फालतू बात नहीं, सीधी बात पॉइंट टू पॉइंट चलेंगे, पॉइंट टू पॉइंट हम बात करेंगे, चाहे पढ़ते वक्त, पढ़ाते वक्त, प्रैक्टिस कराते वक्त, टू द पॉइंट, कोई बकवास नहीं। ठीक है, मैं क्या हूँ कैसे हूँ इससे कोई मतलब नहीं है, मैं जो कर रहा हूँ इससे मतलब है। ये मुझे भरोसा है कि हमारे लिए भी, आपके लिए भी, सबके लिए बेनिफिशियल होगा, चाहे आप किसी भी स्टेट से हो, किसी भी प्रांत से हो। तो मुझे ये भरोसा है और इस भरोसा में आप सबका साथ चाहिए, आपका विश्वास चाहिए। चलें, अगली यूनिट हमारी है मार्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट। यहाँ पे दिया गया है हमको क्या पढ़ना है, morphology of the different part of the flowering plant, root, stem, leaf, inflorescence, flower, fruits and seed. Description of family, यहाँ पे एक गुड अपॉर्चुनिटी आप देखिए तो आपको सिर्फ एक फैमिली का डिस्क्रिप्शन पढ़ना है, जबकि आपके सिलेबस में आप क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी की बुक उठाइए तो वहाँ पर आप देखेंगे कि आपको तीन फैमिली दी गई है, लेकिन आपको पढ़ना सिर्फ एक फैमिली जिसका नाम सोलेनेसी। इजी हो सकता है कि नहीं, आप बताइए, इजी हो रहा ना? तो इजी होगा, इसी तरह से इजी होगा। फिर एनाटॉमी की बात करते हैं। एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट कह रहा है anatomy of the function of the tissue system of dicot and monocot, यानी हमको टिश्यू लेवल तक पढ़ना है और किसका पढ़ना है, डाइकाट का और मोनोकाट का। इजी है ये भी। आगे बढ़िए, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एनिमल कह रहा मॉर्फोलॉजी पढ़नी है, एनाटॉमी पढ़नी, function of different system, digestive system, circulatory system, respiratory system, nervous system and reproductive system of frog. आपके चैप्टर में एनसीईआरटी में अगर ध्यान से आप देखेंगे तो कितना दिया गया है, आपको भरोसा होगा, शायद आपने पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कितना दिया गया है, तो आप कहेंगे वहाँ पे दो और दिए गए हैं, अर्थवार्म दिया गया है और कॉकरोच दिया गया है। लेकिन हमारा सिलेबस ये कह रहा है भाई आपको सिर्फ फ्रॉक पढ़ना है, बाकी आपको फ्रॉक के अलावा किसी को नहीं पढ़ना है, तो आप फ्रॉक पढ़िए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया। अब आइए साइटोलॉजी में चलते हैं, यूनिट नंबर थ्री का चैप्टर नंबर एट, मतलब चैप्टर नंबर एट होगा, यूनिट नंबर थ्री का पहला चैप्टर <coughs> माफ करिएगा। Cell theory and cell of the basic unit of the life, structure of the prokaryote, eukaryote, plant cell, animal cell, cell envelope, cell membrane, cell wall, cell organelles, structure and function, endo Endoplasmic membrane system, endoplasmic reticulum, ribosome, Golgi Golgi body, lysosome, vacuoles, mitochondria, plastid etcetera. ठीक है, आपको सभी पढ़ना। Ultra structure and function of centriole का भी पढ़ना, न्यूक्लियस पढ़ना, यानी टोटल साइटोलॉजी आपको पढ़नी है। बायोमॉलिक्यूल्स में आते हैं। बायोमॉलिक्यूल्स कह रहा है chemical constitution of living cell, biomolecules, structure and function of protein, carbohydrate, lipid, protein, nucleic acid, enzyme property पढ़ना है, एंजाइम एक्शन पढ़ना है। क्लियर। उसके बाद लास्ट यूनिट नंबर थर्ड का लास्ट चैप्टर है cell cycle and cell division, cell cycle, mitosis, meiosis and their significance, ये भी आपके सिलेबस का पूरा हिस्सा है। अब आ जाइए यहाँ से यूनिट नंबर फोर आपके स्टार्ट होती है। बेहतरीन चैप्टर आपके यहाँ पे मिलेंगे आपको, अच्छे चैप्टर, अच्छी topic. Photosynthesis as the mean of the autotrophic nutrition, site of photosynthesis, pigment involve into the photosynthesis, photochemical biosynthetic phase, photosynthetic cycle of the non cyclic photocycle, photophosphorylation, उसके बाद chemo osmotic hypothesis, photo respiration, C three and C four pathway, factor affecting the photosynthesis. Respiration in plant की अगर बात करें, exchange of gases, cellular respiration, glycolysis, fermentation, TCA cycle, उसके बाद आपका एनारोबिक रिस्पायरेशन, ठीक है, aerobic energy relation, ATP, molecule generated, amphibolic pathway और रिस्पायरेटरी क्वेश्चन यानी आर क्यू, ठीक, आर क्यू वैल्यू आपसे पूछी जाती है, बहुत प्रश्न आते हैं आर क्यू से, ठीक। आगे आ जाइए। उसके बाद इसी यूनिट के नेक्स्ट चैप्टर है आपका plant growth and development, seed germination, phase of plant growth and development, plant growth rate, condition for growth differentiation, dedifferentiation, redifferentiation, sequence of the development process in the plant cell, growth regulators, auxin, gibberellin, cytokinin, ethylene and abscisic acid. आपसे ये प्लांट हार्मोन भी पूछे जाएंगे। इसके बाद आप इंटर करते हैं यूनिट नंबर फाइव में, और यूनिट नंबर फाइव आपसे कहता है कि आपके पास बहुत से चैप्टर दे दिया है। Unit number five, unit number five का जो फर्स्ट चैप्टर है वो आपके कोर्स से ही निकाल दिया गया, सिलेबस से निकाल दिया गया, चूंकि इस वर्ष एनसीईआरटी ने भी उसे रिमूव किया, जिसे आप कहते हैं डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन, वो इस समय सिलेबस में नहीं है। आगे बढ़ जाइए, सिलेबस में आपको पढ़ना क्या है, introduction to respiratory organ in the animal, respiratory system in human, mechanism of the breathing and its regulation in human, <coughs> Exchange of gases, sorry, exchange of gases, transport of gases, regulation of the respiration, respiratory volume, disorder related respiration, asthma, emphysema, ठीक है, टोटल टोटल मतलब जितने टॉपिक हैं सारी की सारी टॉपिक यहाँ पे दी गई हैं, सभी चैप्टर आप देख पाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप आ जाएंगे यहाँ पे, फिर उसके बाद देखिए ये दिया है, इसका यहाँ से आपका शुरू होता है चैप्टर नंबर ट्वेल्व, ठीक है, क्लास नंबर ट्वेल्व, जिसमें आपका पहला चैप्टर रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म आपके कोर्स से निकाला गया है। अगला चैप्टर है आपका sexual reproduction in flowering plant, पूरा पढ़ना है, कुछ भी इसमें कटा नहीं है, ठीक है। आप इसको पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ लीजिए, हमने आपको बस जो समझाना था वो हम समझा दिए कि हमको पढ़ना कैसे, ठीक। सब कुछ वही है जो इंटर के syllabus में आप पढ़ना चाहिए, पढ़ लीजिए, टाइम पास करने का कोई बहुत मतलब है नहीं, ठीक। अब मैं आपको जो <coughs> माफ करिएगा, अभी कई बातें हमें करनी है, एक मिनट के लिए थोड़ा सा हम आपका समय और लेंगे। एक दो तीन चार, कितने चैप्टर हो गए? फोर इधर हो गए, फोर के बाद फाइव सिक्स सेवन एट हो गए, ठीक। उसके बाद आगे आ जाइए, <coughs> माफ करिएगा कहाँ चला गया भाई, नाइन टेन इलेवन, उसके बाद आगे बढ़िए, इलेवन के बाद यहाँ पर आ जाएंगे तो ट्वेल्व थर्टीन, ठीक। उसके बाद यहाँ पर आ जाइए fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty, sorry nineteen, ठीक। नाइनटीन चैप्टर आपको पढ़ने हैं क्लास इलेवेंथ से, ट्वेल्थ से एक चैप्टर कट गया, उसके बाद नाइनटीन बाद ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ठीक, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one. Total कितने पढ़ने हैं? Thirty one. और इसके लिए हमने एनसीईआरटी कंप्लीट करने के लिए जो डेट रख, टाइम रखी कितने दिन, फोर्टी फाइव डे हमने एनसीईआरटी के लिए रखा है। उसके बाद हमने जो है thirty days, forty five, thirty, thirty days हमने रखा है नोट्स के लिए, चूँकि एक बार हम एनसीईआरटी पढ़े होंगे, की पॉइंट में टाइम नहीं लगेगा। फिर उसके बाद हमने जो है वन मंथ किसके लिए रखा है, हमने वो एक मंथ महीना रखा है आपके practice paper के लिए। चलें आगे, अब इसके बाद काम की बात पे आते हैं। फिर अगली बात हमारी काम की स्टार्ट होती कहाँ पे, बेस्ट बुक कौन सी होगी। तो मेरी बात मानिए, पहले तो आप Pradeep पब्लिकेशन की अगर बुक मिल जाए, चाहे एबीसी की मिल जाए, तो ये बुक ले लीजिए और क्लास इलेवन ट्वेल्थ के जो चैप्टर दिए गए उन चैप्टर को अच्छे से पढ़ लीजिए। यदि आप मेरे साथ पढ़ना चाहते हैं हिंदी में, हम आपके साथ हिंदी में लेकर के आ रहे हैं, तो आप रमेश गुप्ता की बुक ले सकते हैं, वहाँ से पढ़ सकते हैं। हम उन्हीं बुक की सहायता से आपको पढ़ाने वाले हैं, इसमें कोई पट नहीं, ठीक।
अब इसके बाद भी हमारा कोर्स सही से कंप्लीट नहीं होता, चूँकि पीजीटी लेवल का पूछा जाएगा तो वहाँ पे हम लोग और भी चीज़ों को मैनेज करेंगे। हम आपके लिए पहले लेके आ रहे हैं एनसीईआरटी हिंदी में, फिर उसके बाद इंग्लिश में, और हमारे अकॉर्डिंग जहाँ तक मेरा मानना है कि अप्रैल के लास्ट तक या मई में आपका पेपर होगा। तो अप्रैल हम मान के चल रहे हैं कि अप्रैल के स्टार्टिंग में हम मान के चल रहे हैं पेपर होने के लिए, तो हमारा कोर्स तब तक कंप्लीट हो जाएगा बिना डाउट के, बिना समस्या के, बिना किसी। अब प्रैक्टिस पेपर की बात करें तो हर चैप्टर का प्रैक्टिस पेपर हम लोग करेंगे और उसके बाद <coughs> माफ करिए, उसके बाद हम लोग मॉडल पेपर करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करेंगे, तो सभी कुछ मिला करके हमारी तैयारी बहुत बेहतर होगी। बस आपको जुड़ना है और दिल और तसल्ली से तैयारी करना है। इसी तरह से नोट्स भी आपको भेजे जाते रहेंगे। तो उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा वीडियो। अपने मित्रों को भी शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय।